सुप्रभात मेरे प्यारे छात्रों, कैसे हैं आप सभी? ठीक हैं? देखिए, आज के इस वीडियो में मैं क्लास 9th का हिंदी व्याकरण का उपसर्ग के बारे में बताने जा रहे हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने उपसर्ग का परिभाषा देखा था, प्रत्यय का परिभाषा देखा था, संधि का परिभाषा देखा, वर्ण से संबंधित फुल वीडियो देखा। अभी हम इस वीडियो में उपसर्ग के बारे में बताएंगे। ठीक है, उपसर्ग का परिभाषा आप लोग को याद होगा कि उपसर्ग उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्दों के प्रारंभ में जुटकर अर्थ को बदल देता है। ठीक है, देखिए, हिंदी भाषा में तीन प्रकार के उपसर्गों का प्रयोग होता है। कितने प्रकार का? तीन प्रकार का। पहला है संस्कृत के उपसर्ग, दूसरा है हिंदी के अपने उपसर्ग और तीसरा है उर्दू फारसी के उपसर्ग। कहने का अर्थ है कि प्रश्न आएगा कि हिंदी भाषा में कुल कितने प्रकार के उपसर्गों का प्रयोग किया जाता है, तो तीन प्रकार के। ठीक है, जिसमें से है संस्कृत के उपसर्ग जिसकी संख्या 22 है, हिंदी के उपसर्ग जिसकी संख्या 10 है और उर्दू फारसी के उपसर्ग जिसकी संख्या 12 है। तो अभी हम सबसे पहले संस्कृत के उपसर्ग के बारे में जानेंगे कि वह कौन-कौन से होते हैं और उनसे उदाहरण का निर्माण कैसे होता है। आपको भली भांति यह जितना उपसर्ग लिखा हुआ है इन सभी उपसर्गों का नाम याद कर लेना है और इस पर आधारित ये उदाहरण जो दिया गया है यह भी याद कर लेना है। यह बहुत ही आसान होता है, आप अगर एक बार ध्यान से देख लीजिएगा फिर आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं होगी। जैसे बहुत से ऐसे शब्द हैं जो हम लोग प्रयोग करते हैं, जैसे मान लीजिए अप अपमान हुआ, अपहरण हुआ, प्रतिदिन, परिक्रमा, जितने भी शब्द हैं ये सभी शब्द हम लोगों के जीवन में आता ही रहता है, हम लोग सुनते ही रहते हैं। जैसे प्रयत्न करना, पराजय, पराधीन, परिक्रमा, परिणाम, परिमाण, इन सभी प्रकार के उदाहरण को हम लोग देखेंगे। तो देखिए, पहला है प्र। प्र से शब्द निर्माण है प्रक्रिया, प्रलाप, प्रयत्न। प्रलाप का अर्थ रोना, बिलखना। दूसरा है परा, पराजय, पराक्रम मतलब वीरता, पराधीन, पर जोड़ अधीन मतलब दूसरे के अधीन, दूसरे का गुलाम होना। अप, अप से शब्द बना अपमान, अपहरण, अपराध। सम, संगम, संस्कार, संवाद। देखिए, संगम में सम जोड़ गम बराबर संगम, सम जोड़ कार बराबर संस्कार, सम जोड़ वाद बराबर संवाद। आगे है प्रति।
प्रतिदिन, प्रतिकार मतलब विरोध करना, प्रत्येक, प्रति जोड़ एक, संधि में याद होगा आपको, ई बदलता है य में, प्रति जोड़ एक बराबर प्रत्येक। प्रश्न ऐसा आता है कि प्रत्येक में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ, इसके बारे में हम बताएंगे। क्या है? प्रति। उसके बाद है परि, परिक्रमा, परिणाम जैसे रिजल्ट, परिमाण मतलब मात्रा। परिणाम का अर्थ होता है फल, जैसे कोई हम लोग परीक्षा देते हैं तो उसका क्या फल आया, क्या रिजल्ट आया, परिणाम। और ये होता है परिमाण, मात्रा। मात्रा का अर्थ हो गया जैसे दो के जी चीनी लाइए, इस प्रकार के। अनु, अनुशासन, अनुवाद, अनुभव। उसके बाद है अ और व, औ, अवकाश, छुट्टी, अवतार, अवसर, जैसे विष्णु ने दस अवतार लिया था। निस, निस से बना निश्चय, निष्पन्न, निस्सार। निष्पन्न का अर्थ एकदम समाप्त हो जाना, निस्सार मतलब किसी के प्रति समर्पित। उसके बाद है निर, निरपराध, निर्जन, जहाँ कोई लोग न हो, निराकार, जिसका कोई आकार न हो। निरपराध का अर्थ समझ गए, जिसने कोई अपराध नहीं किया हो। निर से बन गया। उसके बाद है दुष, दुष्कर, कोई ऐसा काम जो सभी लोग नहीं कर सकते हैं, कुछ कठिन काम, दुष्कर। दुष्कर्म मतलब बुरा कर्म। दुशासन, खराब आचरण वाले को ही दुशासन कहा जाता है। दुशासन एक नाम भी है। उसके बाद है दुर, दुर्जन, खराब लोग, दुराचार मतलब खराब आचरण वाले, दुर्लभ जो आसानी से प्राप्त न हो सके, और इसका विलोम क्या होगा? सुलभ, जो आसानी से प्राप्त हो सके। उसके बाद है वी, वियोग, विमान, विज्ञान। वियोग का अर्थ समझ गए, वियोग मतलब अलगाव, विमान, उसके बाद है विज्ञान। उसके बाद है नी, निवारण, निवास, निदान। निवारण का अर्थ उपाय, निवास रहना, निदान इसका भी अर्थ होता है उपाय। आ, आ से बना शब्द आगमन, आकार, आदेश। उसके बाद है अति, अत्याचार, अति जोर आचार, अत्याचार, अतिरिक्त, अतिक्रमण। उसके बाद है अधि, अधिकार, अधिपति, अध्ययन। उसके बाद है सु, सुगम, सुजन, सुलभ। उसके बाद है उत, उत्कर्ष, उत्पत्ति, उत्पात।
अभि से शब्द बना अभिमुख मतलब आमने सामने, अभिनय, उसके बाद अभिप्राय। अभिप्राय का अर्थ हो गया अर्थ। अभिप्राय जैसे हम लोग कहते हैं कि इसका अभिप्राय है कि मतलब इसका अर्थ यह है कि अभिनय हो गया रोल करना। उसके बाद है उप, उपवन, उपहार, उपकार। ठीक है, तो हम लोगों ने अभी इस वीडियो में देखा संस्कृत के उपसर्ग के बारे में, कौन-कौन से उपसर्ग होते हैं, उनसे शब्द निर्माण कैसे होता है। अब इस पर प्रश्न कैसे किस प्रकार से आता है, जैसे प्रयत्न में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ, प्र। अपराध में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ, अप। ठीक है, तो अगर आप इन सभी को याद कर लीजिएगा तो जितने भी प्रकार के प्रश्न इससे बनते हैं वो सभी आसानी से बन जाएंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।